हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारी इस यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गाइस, अगर आप ईमो ऐप पे किसी को वीडियो कॉल कर रहे हो और आपको वीडियो कॉल करने में किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से और कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो गाइस, वीडियो को कहीं पर भी स्किप नहीं करना है, वीडियो को आपको शुरू से लेकर आखिर तक देखना है। तो गाइस, इसके लिए यहाँ पे आपको ईमो ऐप को ओपन कर लेना होगा। आप जैसे ही ईमो ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको कॉल का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। गाइस, आप ईमो ऐप के अंदर आप जब भी किसी को कॉल करेंगे तो उसका भी एक कंडीशन होगा। आप जिस भी पर्सन को कॉल कर रहे होते हो ईमो ऐप के अंदर, अगर उन्होंने अपना सेटिंग नोबडी वाले ऑप्शन में क्लिक करके रखा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, तब गाइस ईमो ऐप के अंदर उस पर्सन को जिसने नोबडी वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करके रखा है उसको कोई भी ईमो ऐप के अंदर कॉल नहीं कर सकता है, ना ही उसे वीडियो कॉल कर सकता है और ना ही उसे ऑडियो कॉल कर सकता है।
तो गाइस उसे
कॉल कब कर सकते हैं? जब यहाँ पे my contact वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखा होगा या फिर यहाँ पे एवरीवन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखा होगा। अगर गाइस my contact वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखता है तो उसका भी एक कंडीशन है कॉल करने का। आप यहाँ पे जिस भी पर्सन को कॉल कर रहे होते हो ईमो ऐप के अंदर, अगर उन्होंने आपका नंबर उसके कॉन्टैक्ट में सेव करके नहीं रखा है तब फिर आप उसे ईमो ऐप के अंदर कॉल नहीं कर सकते हो। अगर उन्होंने आपका नंबर उसके कॉन्टैक्ट में, आप जिस भी पर्सन को कॉल कर रहे हो, अगर वो सेव करके रखा है और उन्होंने अपनी सेटिंग ईमो ऐप के अंदर my contact वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखा है तब फिर आप उसे कॉल कर सकते हो।
एंड गाइस
इस ईमो ऐप के अंदर अगर आप किसी को वीडियो कॉल नहीं कर पा रहे हो तो उसका एक अलग सा सेटिंग है, आपको उस सेटिंग के बारे में भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत कीजिएगा।
तो इस
इसके लिए गाइस आपको यहाँ पे ईमो ऐप से एग्जिट हो जाना है एंड एग्जिट होने के बाद आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। तो आप जैसे ही अपने फ़ोन की सेटिंग में आएंगे तो आपके फ़ोन में कहीं पे आपको ऐप्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड आप जैसे ही इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सी ऑल ऐप्स पे क्लिक कर देना है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप जैसे ही इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जितने सारे ऐप इंस्टॉल किए हुए हैं वे सभी ऐप यहाँ पे आपको दिख जाएगा। एंड सबसे ऊपर में एक सर्च वाला ऑप्शन भी आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे आपको ईमो ऐप लिख लेना है। आप जैसे यहाँ पे ईमो लिखेंगे तो आपके एप्लीकेशन यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा, यानी कि ईमो एप्लीकेशन यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा। एंड यहाँ पे आपको एक परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको इस परमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा।
उसके
उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आ जाना है। आप यहाँ पे जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको कैमरा का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
अगर गाइस ईमो ऐप के अंदर अगर आपने यहाँ पे डोंट अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, तब गाइस ईमो ऐप के अंदर आप जब भी किसी पर्सन को वीडियो कॉल करोगे तो वहाँ पे कैमरा बिल्कुल भी ओपन नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपने उस सेटिंग को ऑफ करके रखा है।
नहीं होगा।
अगर आप ईमो ऐप के अंदर किसी को वीडियो कॉल करना चाहते हो तो जो सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखना होगा, यानी कि यहाँ पे आपको अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखना होगा। अगर आप यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तब आप यहाँ पे ईमो ऐप के अंदर वीडियो कॉल कर सकते हो।
होगा।
अगर आप यहाँ पे डोंट अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखते हो तब आप ईमो ऐप के अंदर किसी को भी वीडियो कॉल नहीं कर पाओगे। तो गाइज अगर आप ईमो ऐप के अंदर किसी भी पर्सन से वीडियो कॉल पे बात करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखना होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे ये सेटिंग है ईमो ऐप के अंदर वीडियो कॉल करने का, एंड यहाँ पे मैंने ईमो ऐप के अंदर ले जाके आपको जो भी सेटिंग बताया है वो भी सेटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है ईमो ऐप के अंदर किसी भी पर्सन से बात करने के लिए। तो गाइज़ ये सभी सेटिंग है जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं। अगर आप ये सारा चीज़ को फॉलो करते हो जो आपको मैंने इस वीडियो में बताया है, तो ईमो ऐप के अंदर आप अगर किसी को कॉल करोगे तो उससे रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर गाइस ईमो ऐप के अंदर किसी भी पर्सन से बात करने में अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आप हमको इस वीडियो के नीचे एक छोटा सा कमेंट ज़रूर कर सकते हैं, या फिर हमारे इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे क्लिक करके भी हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां पे ज़रूर मैसेज कर सकते हैं।
होगा।
तो उम्मीद करूंगा आपको इस वीडियो से ज़रूर हेल्प मिली होगी। गाइस अगर इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिलेगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का thank you very much.